Selling process, जब भी कोई सेल्स पर्सन किसी कस्टमर को Approach करता है और उसको प्रोडक्ट सेल करता है, यानी कि उसको प्रोडक्ट देता है और उसके बदले उससे पैसे लेता है या फिर ऑर्डर लेता है, तो इस process में जो है सेवन इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं जो कि कोई भी सेल्स पर्सन फॉलो करता है। और अगर इफेक्टिव सेलिंग करनी है तो ये स्टेप्स जो है उसको फॉलो करने चाहिए। उसमें सबसे पहले आता है prospecting, then pre approach, then approach, then sales presentation and demonstration, then handling objections, closing the sale and last stage is after sale services. तो यही सेवन इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं Selling Process के। ये जो After sale services है इसको हम कहीं कहीं पे जो है फॉलो अप या मेंटेनेंस के नाम से भी इस स्टेज को जानते हैं। तो एक एक स्टेज को देखते हैं कि किस स्टेज में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले आता है Prospecting. देखिए Prospecting में प्रॉस्पेक्ट वर्ड से है, तो प्रॉस्पेक्ट का मतलब क्या होता है? प्रॉस्पेक्ट मीन्स प्रोबेबल बायर, यानी कि लाइकली टू बी हेड, यानी कि कोई चीज़ होने की संभावना है। तो प्रॉस्पेक्ट मीन्स कि हमारा प्रोबेबल बायर, हमारा कस्टमर कौन हो सकता है। सबसे पहले आप अगर कोई प्रोडक्ट आपको सेल करना है तो आपको सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना होगा कि आपका प्रोडक्ट का बायर कौन हो सकता है, कौन आपका प्रोडक्ट परचेज करेगा। तो प्रॉस्पेक्ट मींस प्रोबेबल बायर। और Prospecting का मतलब क्या हो जाएगा कि finding and qualifying potential buyer और क्लाइंट, यानी कि बहुत सारे यहाँ पे आपको मार्केट में आप जाएँगे तो बहुत पब्लिक है, तो उन पब्लिक में से आपका जो प्रॉस्पेक्ट है वो कौन हो सकता है, उस चीज़ को फाइंड करना और उसको क्वालिफाई करना, यानी कि आपके प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग उसकी नीड्स वांट्स हैं या नहीं, उसकी कैपेबिलिटी है परचेज करने की या नहीं है, सारी चीज़ें आप जो है उसको आइडेंटिफाई करते हो, कंपेयर करते हो, उसके बाद आप जो है उसको सेलेक्ट करते हो हाँ ये हमारा कस्टमर हो सकता है। तो दैट इज Prospecting, जहां पे आप फाइंड करते हो और क्वालिफाई करते हो पोटेंशियल बायर को या फिर क्लाइंट को। यहाँ पे क्या होता है कि determine whether your prospective customer has a particular need और want that your business can fulfil. तो यहाँ पे क्या होता है, यही चीज़ हुआ ना कि Prospecting मतलब कि आइडेंटिफाई कर रहे हो कि आपके कस्टमर को जो भी आपका प्रॉस्पेक्ट है क्या उसको आपके प्रोडक्ट की नीड है या नहीं है, या फिर आपकी कंपनी उसकी नीड को फुलफिल कर सकती है नहीं कर सकती है। अब पता चला आप मोबाइल बना रहे हो, सामने वाले को चाहिए खाना, तो यहाँ पे क्या है कि आपकी कंपनी उसकी नीड फुलफिल नहीं कर सकती, तो आप गलत बंदे को Approach करोगे। तो इसलिए पहले ही स्टेज पे जो है आपको पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि आपके प्रोडक्ट की नीड सामने वाले कस्टमर को है या नहीं है। तो involve research to identify your ideal customer. तो यहाँ पे क्या होता है कि रिसर्च करना पड़ता है। जब भी आप Selling Process स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने प्रोबेबल कस्टमर यानी कि प्रॉस्पेक्ट के बारे में रिसर्च करना पड़ेगा कि आपका प्रॉस्पेक्ट कौन हो सकता है। तो यही स्टेज क्या कहलाता है, Prospecting. जब आप आइडेंटिफाई कर लेते हो कि हाँ ये पर्टिकुलर ये mister A, mister B, mister C, ये लोग आपके प्रॉस्पेक्ट हैं, ये जो है आपके कस्टमर बन सकते हैं, तो उसका बाद अगला जो स्टेज आता है उसके बाद that is pre approach. Pre approach में क्या होता है कि लर्निंग अबाउट दी प्रॉस्पेक्ट, यानी कि अब प्रॉस्पेक्ट के बारे में जानिए, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसकी नीड्स, उसके परचेज डिसीजंस, उसकी पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे कि एजुकेशन, ऑक्यूपेशन, इनकम, प्रेफरेंस, उसकी बाइंग स्टाइल्स, इन सभी चीज़ों के बारे में अब उसके बारे में आप जानिए, उसके बारे में डिटेल इकट्ठा करिए। आपको अपने कस्टमर्स को कोई प्रोडक्ट सेल करना है तो उसकी डिटेल्स को जानेंगे, उसकी नीड्स को जानेंगे, वो कब परचेज करता है, कब नहीं परचेज करता, कितना जो है उसकी एजुकेशन क्या है, उसकी ऑक्यूपेशन क्या है, वो इनकम कितना अर्न कर लेता है, उसके हिसाब से ही तो आप उसको प्रोडक्ट दिखाओगे, तो उसके बारे में आपको जाने। तो यहाँ पे Pre-approach में मेन फोकस इस पे होता है कि नोइंग योर प्रोस्पेक्ट्स, यानी आप अपने कस्टमर्स के बारे में समझदारी पैदा करें, developing and understanding about the prospective buyers. जब आप अपने से जो प्रोस्पेक्ट होता है, जो आपका कस्टमर बन सकता है, उसके बारे में जब आप डिटेल्स इकट्ठा कर लेते हैं, तब अब अगला स्टेप आता है Approach, यानी कि अब जाके आप उससे फेस टू फेस कॉन्टैक्ट करिए। Salesman comes face to face. यहाँ पे क्या होता है कि जो सेल्समैन होता है अब वो जो है अपने कस्टमर के सामने आ जाता है। ये फर्स्ट पर्सनल इंटरेक्शन होता है किसके साथ, प्रोस्पेक्ट्स के साथ। यहाँ पे Approach में तो सोचिए, Approach करने से पहले यानी कि फेस टू फेस इंटरेक्ट करने से पहले उसने जो है दो स्टेज की, यानी कि पहले आइडेंटिफाई किया, उसके बारे में जाना और फिर उसके बाद जो है वो Approach करता है, सामने पहुँच जाता है। तभी तो आप जाके उसके अकॉर्डिंग उसको प्रोडक्ट दिखा पाएंगे। जब उसके बारे में पता ही नहीं होगा, आप उसको चाहिए कुछ और आप लेके पहुँच गए कुछ और, तो क्या होगा, बट ऑब्वियसली सेल फेल हो जाएगा, यानी कि आपका एफर्ट, आपका टाइम, आपका जो रिसोर्सेज था वो सब वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए पहले आपको प्रोस्पेक्ट देन Pre-approach करना पड़ता है। तो Approach में क्या हुआ कि आप फेस टू फेस वहां पे मिलोगे, involve getting the potential buyer और client to interact with you by personalising your meeting. यहाँ पे क्या होता है कि आप जो है उससे बात करने की कोशिश करते हैं। पहला Approach है ना, पहली बार आप उसके सामने जाओगे तो उसको बात करने की कोशिश करोगे, यानी कि पहले क्या करोगे आप, यहाँ पे चार Approach हो सकते हैं, इंट्रोडक्शन, रेफरल या फिर प्रोडक्ट या फिर कस्टमर बेनिफिट Approach. यानी कि आपका जब पहला Approach होगा, पहली बार आप उसको मिलोगे तो इन चार तरीकों से कर सकते हो। पहला क्या है, इंट्रोडक्शन, यानी कि आप अपने बारे में बताओगे कि सर मैं इस कंपनी से आया हूँ, हम जो है इस प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं, इस तरीके से अपने बारे में इंट्रोडक्शन करोगे। या फिर दूसरा Approach है कि रेफरल Approach, आप क्या बोलोगे कि सर मिस्टर बी ने मुझे आपका रेफर दिया है, आपको रेफर किया है कि आपको ये प्रोडक्ट चाहिए थी, आपकी ये नीड है, इस तरीके से। या फिर प्रोडक्ट Approach, यहाँ पे क्या होगा, सीधे आप उसको प्रोडक्ट दोगे, सर हमारे पास ये प्रोडक्ट है जो ऐसा ऐसा बना है, इसकी ये features, इसकी क्वालिटी है, तो आप प्रोडक्ट Approach अपना सकते हो। या फिर कस्टमर बेनिफिट Approach, सर आपको इस चीज़ की नीड है और आपको जो है ये प्रोडक्ट जो है हमारी कंपनी ऑफर करे जो आपकी इस पर्टिकुलर नीड को फुलफिल कर सकती है। तो आप जो है जो पहली बार स्टार्ट करते हो कम्युनिकेशन, वो इनमें से किसी भी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपकी पर्सनल स्किल पे, यानी कि सेल्स पर्सन की पर्सनल स्किल्स पे। जब आप Approach कर लेते हो, यानी कि जब आपकी बातचीत शुरू हो जाती है, तब आता है Sales presentation and demonstration, यानी कि जब सामने वाला प्रोस्पेक्ट तैयार हो जाता है कि ठीक है आप बताइए क्या प्रोडक्ट है, क्या है आपका ऑफर, तो फिर जो है आप वहाँ पे अपना प्रेजेंटेशन और डेमोन्स्ट्रेशन जो है प्रोडक्ट का ब-, देना स्टार्ट कर देते हैं। यानी कि आप यहाँ पे क्या करते हो, डिस्क्राइब करते हो जो भी मेजर features होते हैं जिससे कि कस्टमर की वांट्स को फुलफिल किया जा सके। Describing product major features and relate them to the customer want, यानी कि ये नहीं कि आप खाली प्रोडक्ट की तारीफ किए जा रहे हैं, वो प्रोडक्ट सामने कस्टमर के लिए कैसे बेनिफिट होगा आप उस चीज़ को भी बताएंगे, नहीं तो उसके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा। तो यहाँ पे हम F A V V approach use करते हैं। एफ ए वी वी का मतलब क्या हो गया, feature advantage benefit and value approach, यानी कि यहाँ पे जो कस्टमर्स को आप प्रोडक्ट के features, प्रोडक्ट के उसके लिए क्या एडवांटेज हो उसका, प्रोडक्ट के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, उससे क्या वैल्यू मिलेगा, मॉनेटरी वैल्यू भी क्या मिलेगा, इन सभी चीज़ों को आप जो है उसको प्रेजेंट करते हो, डेमोन्स्ट्रेट करते हो प्रोडक्ट को। डेमोन्स्ट्रेट मीन्स प्रोडक्ट को यूज़ करके दिखाओगे। आप सपोज करिए कि मोबाइल है तो मोबाइल को ऑन करोगे, मोबाइल को दिखाओगे क्या क्या features है, क्या क्या फंक्शन है, कैसे क्या क्या चीज़ें हैं, करती हैं, या फिर आप उसको हो सकता है कि टेस्ट करवाओगे, ठीक है, हैंड ऑन एक्सपीरियंस आप उसको देते हो कि चल, जैसे सपोज कि आप बाइक या फिर कार शोरूम में जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि आपको ड्राइविंग के लिए मिला जाता है कि आप जाइए sir drive test test drive ले लीजिए, तो ये क्या हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है। तो यहाँ पे आप जो है डिफरेंट डिफरेंट जो है टेक्निक यूज कर सकते हैं, जैसे प्रोडक्ट demonstration हो गया, वीडियो प्रेजेंटेशन हो गया, या फिर कोई और विजुअल मोड हो गया, या फिर हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, यानी कि आप उसको जो है एक्सपीरियंस करने का मौका दे सकते हैं। तो यहाँ पे एक मेन फोकस क्या होता है कि यहाँ पे आपको जो है कन्विंस किया जाता है, prospect can be convince at this, यानी कि अगर यहाँ पे आप कस्टमर को कन्विंस ले कर ले गए, कस्टमर प्रॉस्पेक्ट को कन्विंस कर ले गए, तो आगे चल के आपका प्रोडक्ट परचेज कर सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेज भी होता है जहाँ पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि Approach वाले स्टेज पे ही जो है आपको वहाँ पे अगर Approach वाले पे आप आए बताए कि सर ये प्रोडक्ट देना चाहता हूँ, वहीं पे प्रॉस्पेक्ट ने मना कर दिया नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए, तो आपकी आगे की सारी स्टेज क्या हो गए, बेकार हो गए। तो Approach वाला स्टेज क्या है, वो इंपॉर्टेंट स्टेज है। उसके बाद जो अगला स्टेज आता है दैट इज़ हैंडलिंग ऑब्जेक्शन, यानी कि जब आप प्रोडक्ट को दिखा देते हो, डेमोस्ट्रेट कर देते हो, प्रोडक्ट के सारे features दिखा देते हो, जो पर्सन है वो टेस्ट ड्राइव लेके चला आता है। अब उसके बाद आपका जो है कस्टमर या प्रॉस्पेक्ट है उसके मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं, जैसे कि माइलेज क्या देगी, अगर कार का आप कार परचेज कर रहे हो तो आप डाउट होता है कि माइलेज क्या देगी, इसकी सेफ्टी रेटिंग क्या है, ये जो है टायर कितने इंचेस के हैं, इसमें क्या म्यूजिक सिस्टम है या नहीं है, ब्रांड क्या है, तो बहुत सारे जो है उसके डाउट्स होते हैं। तो अब सभी डाउट्स को आपको, सभी ऑब्जेक्शन को हैंडल करना होगा इस हैंडलिंग ऑब्जेक्शन वाले स्टेज में। क्लियर? तो आप पहले प्रॉस्पेक्ट करते हो, Pre-approach, Approach, फिर प्रेजेंटेशन, demonstration देते हो। उसके बाद अब जो है कस्टमर्स के प्रॉस्पेक्ट के डाउट्स आएंगे, objections आएंगे कि ये मजबूत नहीं है, ठीक है, या फिर आप घर ले रहे हो, मकान ले रहे हो, तो इसमें सीमेंट अच्छी क्वालिटी का नहीं लगे, सर ये जो है पतला लगा हुआ है, तो बहुत सारे objections आएंगे। तो वहाँ पे अब जो है जो सेल्स पर्सन है उसको उन सभी डाउट्स को क्लियर करना होगा, ऑब्जेक्शन को हैंडल करना होगा, यानी कि उसको सॉल्व करना होगा। Salesman should answer all the question raised, यानी कि जो भी क्वेश्चन प्रॉस्पेक्ट द्वारा उठाया जा रहा है, जो भी डाउट्स उसके हैं, उसको सेल्समैन को सॉल्व करना चाहिए। Try to convince the product will satisfy the prospect need, यानी कि यहाँ पे उसको मेन फोकस करना चाहिए कि प्रॉस्पेक्ट को ये कन्विंस करना है, उसको समझाना है कि हमारा प्रोडक्ट आपकी इस नीड को फुलफिल डेफिनेटली करेगा। Objections में भी साइकोलॉजिकल और लॉजिकल। अब जो objections उठते हैं किसी भी प्रॉस्पेक्ट की तरफ से, वो साइकोलॉजिकल भी हो सकते हैं, लॉजिकल भी हो सकते हैं। साइकोलॉजिकल यानी कि इमोशनल एक तरीके से, जैसे कि ब्रांड कौन सा है। अब सपोज करिए आप कोई लोकल ब्रांड लेके आए तो प्रोडक्ट प्रोडक्ट उसकी नीड को फुलफिल कर रहा होगा, तब भी वो नहीं परचेज करेगा, क्यों? क्योंकि ब्रांड नहीं है, लोकल लग रहा है, पता नहीं कितने दिन चलेगा। तो यहाँ पे क्या है, ये साइकोलॉजिकल है, इस, इस प्रॉब्लम को हैंडल करना होगा सेल्स पर्सन को। लॉजिकल, लॉजिकल मतलब कि जैसे प्राइस, प्राइस हो गया, प्राइस बहुत महंगा है भाई हम नहीं लेंगे, तो प्राइस जो है, प्राइस क्या है, प्रोडक्ट के features क्या हैं, ये सारी चीज़ें लॉजिकल हो गई थी। इन सभी ऑब्जेक्शन को भी आपको बताना होगा कि नहीं सर हमारा सबसे सस्ता कम प्राइस में है और प्राइस भी कम है और सर प्रोडक्ट की features भी है, आप दूसरे ब्रांड के कंपनी का वही प्रोडक्ट उठा लीजिए, हमारे ब्रांड के ये प्रोडक्ट देखिए सर, उससे आपको ज़्यादा features मिलेंगे। तो आपको सेल्स पर्सन को इस तरीके से समझाना होगा ताकि यहाँ पे हैंडलिंग करना है ना, यहाँ पे ऑब्जेक्शन को हैंडल करना है, कन्विंस करना है कि जो आपका प्रॉस्पेक्ट है वो प्रोडक्ट को परचेज कर ले। जब आप कन्विंस कर ले जाते हैं सक्सेसफुल तरीके से, आप कस्टमर की प्रॉस्पेक्ट की नीड के अकॉर्डिंग उसको प्रोडक्ट को समझा देते हैं उसकी नीड को, उसको रेडी कर लेते हैं कि हाँ वो प्रोडक्ट आपका परचेज किया, तब आता है Closing the sale, यानी कि अब आप जो है सेल को क्लोज करते हो। Sales person ask the prospect to conclude the purchase, यानी कि आप कहता है कि सर फाइनली आप जो है ले लीजिए। निगोशिएशन वगैरह सारी चीज़ें वहीं सब हो जाती हैं कि प्राइसिंग वगैरह हैंडलिंग ऑब्जेक्शन में कि ठीक है ठीक है सर आप इतने में नहीं इतने में दे दीजिएगा, तो सारी चीज़ें होगी। अब यहाँ पे आप Sales को क्लोज करते हो। तो इन्वॉल्व नेगोशिएटिंग टर्म्स और pricing, signing contract, completing a monetary transaction और इवन ओवरकमिंग एडिशनल कंसर्न और ऑब्जेक्शन, यानी कि अब अगर कुछ और कंसर्न बचा है तो आप जो है यहाँ पे इसको सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे निगोशिएट करोगे, Closing the sale में निगोशिएट करोगे टर्म्स को, प्राइसिंग को, कंडीशंस को कि सर आपको ऐसे ऐसे यूज़ करना है, ये टर्म्स होंगे, ये कंडीशंस होंगी, ये प्राइसिंग होगी, वो सारी चीज़ें क्या करते हैं आप यहाँ पे Sales में क्लोज करते हो, डिसाइड करते हैं। क्लियर कि जैसे पेमेंट करना है तो वन लाख रुपीज़ करना है, कितना करना है, आधा चेक से करना है या फिर आप जो है आर टी जी एस कर सकते हैं या फिर और भी कोई ट्रांजेक्शन्स रिलेटेड इशूज़ हैं या फिर कोई वारंटी हो गया, गारंटी हो गया, सारी चीज़ें जो है यहाँ पे डील की जाती हैं। तो इन्वॉल्व्स, अब यहीं पे Closing the sale में अब यहीं पे अप सेलिंग टेक्निक भी होता है। अप सेलिंग टेक्निक का मतलब क्या होता है कि सपोज करिए आप कार लेने जा रहे हो तो कार लेने जाते हो ना तो सिर्फ कार नहीं देता, वहाँ पे आपको क्या आता है एडिशनल वहाँ पे चीज़ें आपको देते हैं कि सर व्हील कवर ले लीजिए, सीट कवर ले लीजिए, सर ये लाइटिंग है, सर ये परफ्यूम है, तो अप सेलिंग टेक्निक कहलाता है। तो यहीं पे Closing the sale के टाइम पे ही अप सेलिंग टेक्निक भी आएगा, offering additional product that complement their original purchase, यानी कि कार परचेज करने जा रहे हो, ये ओरिजिनल परचेज हो गया, अब उसके साथ आपको एडिशनल सीट कवर ले लीजिए सर, प्रोटेक्ट करेगा, या फिर पूरी गाड़ी का कवर ले लीजिए, या फिर जो है व्हील कवर ले लीजिए, तो ये क्या है, ये एडिशनल प्रोडक्ट है जो कि आपके मेन पर्पज को सॉल्व करती है, उसको सपोर्ट करती है। तो यहाँ ही Closing the sale पे ही अप सेलिंग टेक्निक भी यूज़ की जाती है। And last stage that is after sale services. After sale services को जिसको हम फॉलो अप एंड मेंटेनेंस भी कहते हैं, फॉलो अप एंड मेंटेनेंस भी कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि टू इंश्योर कस्टमर सर्विस, ये क्यों किया जाता है, इससे इसलिए किया जाता है कि ताकि आप जान सके कि आपका कस्टमर जो प्रोडक्ट परचेज करके लेके गया है वो सेटिस्फाइड है या नहीं है, प्रॉपर उसको इंस्टॉलेशन मिला, इंस्ट्रक्शंस या सर्विसिंग जो भी उसको चाहिए थी वो सारी चीज़ें उसको मिली हैं या फिर नहीं मिली, यानी कि उसको सारी सारी जो है प्रॉब्लम है, सारी जो डाउट्स होते हैं वो सभी सॉल्व हैं या नहीं है। और ये इसलिए भी होता है ताकि वो आपको रिपीट बिजनेस भी दे, यानी कि बार बार आपके यहाँ पे आए और आपका प्रोडक्ट परचेज करे। तो रिपीट बिजनेस के लिए भी जो है फॉलोअप और मेंटेनेंस जरूरी होता है। तो After sale services का मतलब यही हो गया कि जब एक बार प्रोडक्ट परचेज किया अब उसकी मेंटेनेंस, उसका इंस्टॉलेशन, उसके सर्विसिंग से रिलेटेड आप जो है सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, और जब आपके साथ वो कस्टमर जुड़ा रहेगा, प्रॉस्पेक्ट जुड़ा रहेगा, तो आपको रिपीट बिजनेस भी देगा। यानी कि एक बार आपने सर्विसिंग कहीं से करा ली गाड़ी की, आपको वहाँ से गाड़ी की सर्विसिंग अच्छी मिल गई, तो आप क्या करोगे, बार बार वहीं पर जाके सर्विसिंग कराओगे, तो उसको बार बार बिजनेस मिल रहा है। तो that is after sale services. तो Selling Process में ये सेवन इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं: Prospecting, pre approach, approach, then sales presentation and demonstration, handling objections, closing the sale and last is after sale services, जिसको हम फॉलो अप एंड मेंटेनेंस भी कहते हैं। Wish you all the best, keep watching.